Hello students, I am Shweta, your maths teacher. Last class में हमने रैशनल नंबर की प्रॉपर्टीज़ समझी थी, addition, subtraction, multiplication and division. उम्मीद करती हूँ आपको प्रॉपर्टीज़ अच्छे से समझ आई होंगी, क्योंकि आज हमें उससे रिलेटेड एक्सरसाइज करनी है। एक्सरसाइज शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, आज मैं आपको दो वर्कशीट्स देने वाली हूँ मैथ्स की, जो मैंने इस वीडियो के लास्ट में आपको दी हैं। अब मैं वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगी वो वर्कशीट आपको कौन सी कॉपी में करनी है और सॉल्यूशन कौन सी कॉपी में करना है। तो प्लीज़ मेरी वीडियो लास्ट तक केयरफुली सुनिएगा, उसके बाद ही कोई डाउट हो तो ही ग्रुप में पूछिएगा। मैं आपको वीडियो में सब कुछ बता दूंगी, पर पहले हम एक्सरसाइज कर लेते हैं, फिर वर्कशीट पे आएंगे, ठीक है। देखो क्वेश्चन नंबर वन है एक्सरसाइज वन पॉइंट टू का, सॉल्व द फॉलोइंग। आपको इन्हें सॉल्व करना है। मैंने इसके बी पार्ट से स्टार्ट करवाया, ए पार्ट आपको होमवर्क में करना है। पहले बी पार्ट समझ लेते हैं, फिर आपको ए भी आ जाएगा, ठीक है। देखो सॉल्व करना है, कुछ नहीं करना। आज का काम यहाँ से शुरू है क्लास, मैंने यहाँ डेट डाल के दिया है आपको, ऊपर वाला नहीं लिखना आपको, यहीं से करना है काम, ठीक है। सॉल्व करने के लिए देखो प्लस करना है तो इन सबके पहले बेस सेम होने ज़रूरी है। मैंने आपको लास्ट टू लास्ट क्लास में असेंडिंग और डिसेंडिंग में बेस सेम करना सिखाया था एलसीएम लेके। सेम वही प्रोसेस मैं आज यहाँ दोबारा इस क्वेश्चन में लगा रही हूँ। मैंने एलसीएम लिया, वन एट्टी आया इन तीनों का, नाइन फोर और फाइव का, और इन तीनों के बेस सेम कर लिए जैसे मैंने वहाँ किए थे। ये रे सबके बेस सेम हो गए, ठीक है। ये बेस सेम करना अब आपको आ गया होगा कि कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, क्योंकि मैंने आपको असेंडिंग और डिसेंडिंग में ये सिखा दिए थे। अब ये तीनों नंबर मैंने यहाँ पर लिख लिए, वहाँ पर तो आप इन्हें बस कंपेयर करते थे, यहाँ पर मैंने प्लस डाल के तीनों नंबर लिख लिए। प्लस मैंने इसलिए डाला है क्योंकि आपके क्वेश्चन में देखो यहाँ पर प्लस है, जो साइन यहाँ पर होगा ना वही साइन आप वहाँ पर लगाओगे, ठीक है। ये रहा, ये रहा। अब नीचे वाला डिनोमिनेटर एक ही बार लिखते हैं और ऊपर वाले नंबर ऐसे ही लिख दिए। इन तीनों को प्लस किया, आपका आंसर आ गया, ठीक है। ये कट भी सकता है थ्री की टेबल में, बट मैंने इसे कट करके नहीं लिखा, आप चाहो तो इसको कट करके लिख सकते हो। अब आपका ए पार्ट हो जाएगा। यहाँ पर तीन रैशनल नंबर्स को सॉल्व करना था और ए पार्ट में दो रैशनल नंबर्स को करना है। देखो तो आप क्या करोगे, बेस सेम करके सॉल्व कर लोगे अब आसानी से, ठीक है। सिमिलरली सी पार्ट भी अब आपसे हो जाएगा, बस यहाँ प्लस है, यहाँ पर माइनस है, तो आपको माइनस करना है। जब आप लास्ट में आओगे ना यहाँ पर ये वाला स्टेप बता देती हूँ मैं इसमें से, इस वाले स्टेप पे जब आप आओगे तो आपको यहाँ प्लस की जगह बस माइनस लगाना है, ठीक है। डी पार्ट मैंने करवाया है, देखो डी पार्ट, डी पार्ट में ना एक्चुअली दो साइन थे इसलिए वाला पार्ट मैंने करवाया है, एक माइनस यहाँ एक माइनस यहाँ है। तो आपको एक चीज़ याद होगी, ये आपने सेवन्थ में इंटीजर वाले चैप्टर में किया था, माइनस माइनस प्लस साइन लगता है माइनस का, प्लस माइनस माइनस साइन लगता है जो डिजिट बड़ी होती है। और ये मैं आपको क्लास में बोलती थी कि जब हम ये क्वेश्चंस करते हैं तो हमेशा हमें बोल बोल के करना चाहिए, माइनस माइनस प्लस साइन लगता है माइनस का, ताकि हमको याद रहे। सेम वही है ये, देखो माइनस माइनस प्लस, तो यहाँ पर साइन लग गया मेरा प्लस का, ठीक है। तो ये माइनस और ये माइनस क्या बन गए, प्लस बन गए। अब आप देख रहे हो ये सेम ए पार्ट वाला जैसा हो गया, जैसे ए पार्ट में दो रैशनल नंबर को प्लस करना था, सेम वही बन गया ना, बस डिजिट ही तो अलग है। तो ये वाला मैंने सॉल्व किया और ये मैं समझा देती हूँ, फिर आप ए और सी पार्ट आसानी से कर पाओगे, ठीक है। पहले तो बेस सेम करने पड़ेंगे ना, वही नाइन और फाइव का एलसीएम लिया, ये रहा एलसीएम, फोर्टी फाइव आया। बेस सेम करते हैं, चलो। नाइन के टेबल में फोर्टी फाइव फाइव पे आता है, फाइव के टेबल में फोर्टी फाइव नाइन पे आता है, बेस सेम हो गए। अब क्या करना था, साइन कौन सा है, अब आप ये वाला साइन नहीं देखोगे, कहीं आप ये वाला देख लो, नहीं आपने इनको तो प्लस कर दिया ना यहाँ पर, तो अब आप यही वाला साइन देखोगे, ठीक है। तो इसका मतलब इन दोनों को, इन दोनों को क्या करना है, प्लस करना है। तो देखो मैंने इन दोनों को प्लस कर दिया, हमारा आंसर आ गया seventy one upon forty five, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट है आपके पास, यहाँ पर भी वही है, देखो माइनस माइनस, लेकिन यहाँ एक इधर भी माइनस लग रहा है। हमेशा याद रखना एट्थ क्लास, जो ये वाला फर्स्ट डिजिट का जो साइन होता है ना, वो हमेशा ऐसे ही रहता है, ये कभी भी चेंज नहीं होता। अगर ये प्लस है तो प्लस रहता है और अगर ये माइनस है तो माइनस रहता है, ठीक है। ये माइनस माइनस क्या बन गया, प्लस बन गया। कुछ नहीं करना, पहले सेम वही प्रोसेस चल रहा है, टेन और फिफ्टीन है, एलसीएम लेके बेस सेम करना है। बेस सेम आपको इसमें हर क्वेश्चन में करना है, जब भी आप दो रैशनल नंबर को प्लस करो या माइनस करो, बेस सेम करना होता है अगर उनके बेस सेम नहीं होते तो, ठीक है। मेरा एलसीएम आया थर्टी, मैंने बेस सेम कर दिया। आप देख रहे हो यहाँ पर मेरा माइनस साइन था ऊपर क्वेश्चन में, ये रहा, ये माइनस मैं साथ साथ चला रही हूँ इलेवन के, आप इसको हटाओगे नहीं तो ये साथ साथ माइनस ऐसे ही चल रहा है। अब क्या था, इन दोनों डिजिट के बीच में कौन सा साइन लग रहा था, प्लस का ना, आप इन दोनों डिजिट के बीच में भी प्लस का ही साइन लगाओगे, पर ये वाला माइनस ऐसे ही रहेगा, फर्स्ट डिजिट का साइन कभी भी चेंज नहीं होता है, ठीक है। अब मैंने बेस तो एक ही बार लिखते हैं और ये वाले नंबर ऐसे ही लिख दिए, minus thirty three plus thirty eight. अब आप देखो plus minus plus minus minus, तो थर्टी एट में से थर्टी थ्री गया तो फाइव बचा। साइन लगता है जो डिजिट बड़ी है, थर्टी एट बड़ा है उसके आगे प्लस है तो प्लस का ही साइन लगेगा, लगाओ ना लगाओ एक बात है, प्लस का साइन। फाइव वन जा फाइव, फाइव सिक्स जा थर्टी, कट करके वन अपॉइंट सिक्स आंसर आ गया। मैं एक बार ये वाला स्टेप दोबारा रिपीट कर रही हूँ। कुछ नहीं किया मैंने, बेस सेम किया, जो साइन था वो साइन एज it is रहने दिया, आप साइन को चेंज नहीं कर सकते हो। अब एक यहाँ माइनस में, एक यहाँ प्लस में, तो बोल के करना है आपको, प्लस माइनस माइनस, साइन लगेगा जो डिजिट बड़ी है, थर्टी एट बड़ा है इसलिए प्लस का, ठीक है। Next part, next part multiplication है। देखो ये हमने एक प्रॉपर्टी की थी, अगर आपको याद हो तो, distributive property over addition and distributive property over subtraction. अगर आपने प्रॉपर्टीज पढ़ी होंगी तो आपको याद होगा, क्योंकि अभी लास्ट क्लास में ही हमने प्रॉपर्टीज की है।
इसको आप दो तरीके से कर सकते हो, बट मैंने आपको यहाँ एक ही तरीका दिया है सॉल्व, एक ही तरीके से करवाया है, दोनों से नहीं करवाया, ठीक है। वही तरीका मैं आपको समझा रही हूँ जो मैंने आपको करवाया। ये वाला नंबर देखो आपको दिख रहा है, ये ब्रैकेट के बाहर लिखा है मल्टीप्लिकेशन में, तो इसका एक सिंपल सा मतलब होता है कि ये वाला नंबर इस वाले नंबर के साथ भी मल्टीप्लाई का है और ये वाला नंबर इस वाले नंबर के साथ भी मल्टीप्लाई का है। मैं एक बार फिर रिपीट कर रही हूँ, ये वाला नंबर ब्रैकेट के बाहर मल्टीप्लिकेशन में दिया है, तो इसका मतलब ये होता है ये वाला नंबर इस वाले नंबर के साथ भी मल्टीप्लाई का है और ये वाला नंबर इस वाले नंबर के साथ भी मल्टीप्लाई का है। तो जो मैंने बोला है वही मैंने लिख दिया अगले स्टेप में। देखो ये वाला नंबर इस वाले नंबर के साथ भी मल्टीप्लाई का है, ये लिखा। ये वाला नंबर इस वाले नंबर के साथ भी मल्टीप्लाई का है, ये लिखा। अब ये बीच में प्लस कहाँ से आया? ये बीच में ये वाला साइन लगता है, जो साइन यहाँ होता है वही लगता है। अगर प्लस है तो प्लस, माइनस है तो माइनस, ठीक है। तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, फोर टू जा एट, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, बीच का साइन ऐसी है। अब आप देख रहे हो ये ए पार्ट जैसा बन गया, और अभी मैंने एक पार्ट ये भी किया है, ये इसके जैसे ही तो बन गया, ये वाला जो पार्ट किया था ये वाला बन गया ना, सेम वही पार्ट बन गया ना ये वाला। तो इसको अब हमने वही बेस सेम करके सॉल्व कर दिया जैसे वो वाले पार्ट किए थे, ठीक है। इसका मैंने आपको शायद एक पार्ट नहीं करवाया है, इस सिमिलर पार्ट है, एफ के बाद एक बार चेक कर लेते हैं। हाँ, मैंने इसका आपको जी पार्ट नहीं करवाया, जी पार्ट सेम एफ जैसे ही है। फ़र्क इतना है, देखो यहाँ ऑलरेडी इन्होंने मल्टीप्लाई करके लिखा है। ये वाला स्टेप जो है, ये वाला पार्ट देखो, पहले इनको मल्टीप्लाई करके आप यहाँ लिख दोगे, प्लस डाल के इनको मल्टीप्लाई करके लिख दोगे, देन बेस सेम करके आप सॉल्व कर दोगे। ये वाला स्टेप इस वाले पार्ट में भी आया है, देखो दिखाती हूँ मैं आपको अपने सॉल्यूशन में, ये रहा, आया ना, इसको इससे मल्टीप्लाई किया, इसको इससे, तो जी पार्ट में डायरेक्ट यही स्टेप दे रखा है। सेम ऐसे ही करना है, सिर्फ डिजिट चेंज है, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट एच पार्ट, अब इसमें डिवाइड आ गया, 85 अपॉन सेवनटीन डिवाइड का साइन 64 अपॉन सिक्सटीन। ये जब मैंने आपको प्रॉपर्टीज समझाई थी ना, तब मैंने आपको बताया था कि दो रैशनल नंबर कभी भी डायरेक्टली हम डिवाइड नहीं कर सकते हैं। तो जब भी हमको दो रैशनल नंबर्स को डिवाइड करने के लिए बोलता है तो हम क्या करते हैं, डिवाइड को मल्टीप्लाई बना देते हैं और बाद वाले नंबर को रेसिप्रोकल कर देते हैं। I repeat, जब भी रैशनल नंबर में दो नंबर्स को डिवाइड करने के लिए बोलेगा तो हम क्या करते हैं, डिवाइड वाले साइन को मल्टीप्लाई बना देते हैं और बाद वाला नंबर रेसिप्रोकल कर देते हैं। वही सेम मैंने किया है। कट करना है जो जिससे कट हो रहा है, सिक्सटीन की और सिक्सटी फोर दोनों फोर की टेबल में आते हैं, मैंने कट किया फोर अपॉन सिक्सटीन आया। फिर ये दोबारा कट हो रहा है, फोर वन जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, क्या बचा वन अपॉन फोर यहाँ बचा और यहाँ बचा eighty five upon seventeen. Seventeen की टेबल में एटी फाइव कब आता है, फाइव पे आता है, ठीक है। अब क्या बचा ऊपर न्यूमरेटर में फाइव और वन, डिनोमिनेटर में फोर, सॉल्व किया, आंसर आ गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू, जो पार्ट्स क्वेश्चन नंबर वन के मैंने नहीं करवाए हैं वो आपको होमवर्क कॉपी में करने हैं।
दो या तीन ही पार्ट्स हैं जो मैंने नहीं करवाए हैं, बाकी सारे मैंने करवाए हैं। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है proof that the commutative property of addition hold true for this. कह रहा है आप हमें ये प्रूफ करके बताओ क्या कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी इस पे फॉलो होती है या नहीं होती। कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी मैंने आपको क्या बताया था, कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी का मतलब ये था कि अगर आप दो रैशनल नंबर्स को प्लस करते हो तो जो आंसर आता है वो रैशनल नंबर होता है, और अगर आप उनका ऑर्डर चेंज करके उन्हें प्लस करते हो तो जो आंसर आता है वो भी रैशनल नंबर होता है, और दोनों आंसर सेम होते हैं, ऑर्डर चेंज करने के बाद भी और ऑर्डर चेंज करने से पहले वाले भी। ठीक है, अब वो आपको यहाँ प्रूफ करना है, तो देखो प्रूफ कैसे करेंगे, सॉल्यूशन में देखते हैं। मेरे पास ये वाला रैशनल नंबर है seven upon eight plus four upon six. पहले तो मैं इसे ही सॉल्व करूंगी, ऑर्डर चेंज बाद में करेंगे। तो इसे सॉल्व करना आपको अब आगे होगा। क्वेश्चन नंबर वन में हमने यही किया है शायद, हर जगह बेस सेम करके प्लस किया है। एट और सिक्स का एलसीएम लिया ट्वेंटी फोर, बेस सेम किया twenty four twenty four then plus कर दिया। यहाँ तक तो आपको आता है। अब हमें क्या करना है, ऑर्डर चेंज करना है। तो ऑर्डर चेंज कैसे करते हैं वो देखो, ये पहले लिखा था इसे बाद में लिख देते हैं, ये बाद में लिखा था इसे पहले लिख देते हैं, ये रहा। ठीक है, फिर दोबारा एलसीएम लेंगे एट और सिक्स का। अब आपको यहाँ दोबारा एलसीएम जैसे यहाँ पर शो किया है, यहाँ शो करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि एलसीएम ट्वेंटी फोर ही आएगा सिक्स और एट का। एलसीएम थोड़ी ना चेंज हो जाएगा, एट और सिक्स लिखो या सिक्स और एट लिखो, एलसीएम तो सेम ही आएगा, तो दोबारा एलसीएम लेने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, आप पहले ये वाला नंबर लिखेंगे बेस सेम करने के लिए, फिर ये वाला नंबर लिखेंगे बेस सेम करने के लिए। अब पहले ये लिखेंगे, अब फिर twenty one upon twenty four लिखेंगे। ये ट्वेंटी फोर लिखा है, बाय मिस्टेक मेरे से यहाँ थ्री बन गया था तो मैंने उसे ओवरराइट किया है, तो टू है ये। ठीक है, अब इन दोनों को प्लस किया तो कितना आया thirty seven upon twenty four. आप देखो जब ऑर्डर चेंज नहीं हुआ था ना तब भी thirty seven upon twenty four ही आ रहा था। तो मेरे को यही तो प्रूव करना था कि कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी इस पे होल्ड करती है, तो ये दोनों सेम ही तो है। तो मैंने लिख दिया thirty seven upon twenty four is equal to thirty seven upon twenty four, hence proof. ठीक है, next question, question number three. आज हम लास्ट क्वेश्चन नंबर थ्री करेंगे, बाकी का नेक्स्ट क्लास में करेंगे क्योंकि आज मैंने आपको वर्कशीट्स भी दी हैं, वो भी आपको करनी है। ठीक है, क्वेश्चन है prove that the associative property hold true. अब एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी क्या थी, अगर हम तीन रैशनल नंबर्स को प्लस करते हैं, दो एक बार में एक एक बार में, एक आंसर आएगा। और अगर इनके ऑर्डर चेंज करके प्लस करते हैं तो दोनों सेम आने चाहिए। और ये इसमें फॉलो भी करती थी इसको, ये सब्ट्रैक्शन वाली में फॉलो नहीं करती थी और डिवीज़न वाली में, है ना, इनमें मल्टीप्लिकेशन और एडिशन में एसोसिएटिव प्रॉपर्टी फॉलो करती थी। तो चलो देखते हैं, पहला इन्होंने ये ब्रैकेट बना के दिया है, इसका मतलब पहले हमें यही दो नंबर सॉल्व करने हैं, उसके बाद जो आंसर आएगा उसको इससे प्लस करना है। चलो आंसर में देखते हैं।
ये रहा सॉल्यूशन थ्री, ये दोनों है ना, तो पहले इन्हीं दोनों का एलसीएम लेंगे, एट और फाइव का एलसीएम लिया, फोर्टी आया। अब आप यहाँ पर ज़रा ध्यान से देखो, ये मैं पूरा समझाऊंगी बेस सेम के साथ। सेवन अपॉन एट है, देखो ये रहा सेवन अपॉन एट है, क्या बनाना है फोर्टी, तो एट की टेबल में फाइव पे आता है फोर्टी, ठीक है, तो फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया। ये वाला प्लस का साइन ये रहा, टू अपॉन फाइव है, टू अपॉन फाइव, फाइव के टेबल में फोर्टी एट पे आता है, एट से मल्टीप्लाई कर दिया, ब्रैकेट एज इट इज बंद है, प्लस एट अपॉन थ्री ऐसे लिखा है। अब आप इसको ऐसे नहीं लिखोगे सेवन अपॉन एट यहाँ लिखा, टू अपॉन फाइव यहाँ लिखा, नहीं, आप कंफ्यूज हो जाओगे। लिख तो सकते हो, ऐसा नहीं है लिख नहीं सकते, एक तो वो स्टेप्स ज़्यादा हो जाएंगे, दूसरा आप कंफ्यूज भी हो जाओगे। तो ये वाला तरीका इसमें सही है, आसान है, ज़्यादा मुश्किल थोड़ी ना ये भी। क्या किया है मैंने, जो ब्रैकेट में था ना उसे ब्रैकेट में ही रहने दिया, अब ब्रैकेट में ही बेस सेम कर दिया। तो एट की टेबल में फोर्टी फाइव पे आता है, फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया, फाइव की टेबल में फोर्टी एट पे आता है, एट से मल्टीप्लाई कर दिया। देखो हो गए अगले स्टेप में बेस सेम, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके लिखा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके लिखा, प्लस और ये बाहर वाला नंबर ऐसी है, ठीक है। अब इन दोनों को प्लस करेंगे, बेस तो एक ही बार लिखते हैं, थर्टी फाइव में सिक्सटीन प्लस किया फिफ्टी वन, ठीक है। अब, अब इन दोनों को सॉल्व करेंगे, तो अब इन दोनों के लिए एलसीएम लेना पड़ेगा, फोर्टी और थ्री का, फोर्टी और थ्री का एलसीएम लिया, वन ट्वेंटी आया। अब बेस, अब देखो अब मैंने फिर वैसे ही बेस सेम कर दिए, पहला नंबर दूसरा नंबर ऐसे ऊपर नीचे लिख के, ब्रैकेट में नहीं लिखे, क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पर अब ब्रैकेट नहीं है, यहाँ पर ब्रैकेट था इसलिए मैंने वैसे किया था, ठीक है। कंफ्यूज मत होना, कोई डाउट हो तो क्लियर कर लेना। तो अब बेस सेम किए, आप, आ, आपको आता है आगे का, बेस सेम किए, प्लस कर दिया, आंसर आ गया। ये मेरा एक ही केस है, अभी मैंने ऑर्डर नहीं चेंज किया, अभी मुझे ऑर्डर भी चेंज करना है। चलो अब ऑर्डर चेंज करते हैं। क्या था ये था ना, अब पहले ये बाहर था ना ब्रैकेट के, अब मैं इसको बाहर कर देती हूँ ब्रैकेट के, और इन दोनों को ब्रैकेट के अंदर कर देती हूँ, ठीक है। देखो ये रहा, ठीक है ना, मैंने ऊपर लिखा भी है now on changing the order, हो गया ऑर्डर चेंज। तो अब क्या होगा, पहले ये वाला सॉल्व होगा ब्रैकेट वाला, तो फाइव और थ्री का एलसीएम लेंगे फिफ्टीन, फिर वही देखो मैंने ब्रैकेट में ही बेस सेम किया है, क्योंकि ये ब्रैकेट के बाहर एक रैशनल नंबर लिखा है ना, उसको साथ साथ लिखना है, वरना हम इसको पता है बाद में भूल जाएंगे, इसलिए मैं इसको साथ साथ चला रही हूँ। आप पक्की बात है आप भूल जाओगे जब आप ऐसे करोगे तो, इसलिए मेरे तरीके से करोगे तो नहीं भूलोगे, ठीक है ना। तो फाइव की टेबल में फिफ्टीन का आता है थ्री पे, थ्री की टेबल में फिफ्टीन का आता है फाइव पे, बेस सेम किया तो यहाँ ये सिक्स लिखा है, ओवर राइट हो गया था, सही है, आपको क्लियर कर देती हूँ। Six upon fifteen, forty upon fifteen, forty में सिक्स प्लस किया फोर्टी सिक्स अपॉन फिफ्टीन। अब सेवन अपॉन एट और फोर्टी सिक्स अपॉन फिफ्टीन को सॉल्व करेंगे, है ना, फिर वही बेस सेम, एट और फिफ्टीन का एलसीएम लेंगे, ये ना बेस सेम किया, ये रहा। अब देखो मैंने फिर ऐसे ही बेस सेम किया है, क्यों? अब आपको रीज़न पता है यहाँ पर क्यों का, क्योंकि मैंने अभी आपको ऊपर क्यों का रीज़न दिया था, क्योंकि अब यहाँ पर ब्रैकेट नहीं था ना, इसके साथ तीसरा थर्ड वाला रैशनल नंबर नहीं था ना तो मैंने इसको ऐसे कर दिया। आप इसको चाहो तो वैसे भी कर सकते हो। प्लीज़ कंफ्यूज मत होना, माना कि थोड़ा लेंदी क्वेश्चन है बट शॉर्ट शॉर्ट समझोगे ना मतलब छोटे छोटे पार्ट्स में तो आपको आसानी से समझ आ जाएगा, इतना मुश्किल नहीं है, कुछ नहीं करना है, बस बेस सेम करना है और प्लस करना है। ऑर्डर चेंज करके भी ऐसी करना है, चेंज से पहले भी बस ये देखना है कि एक बार में कौन से दो रैशनल नंबर लेने हैं, तो कंफ्यूज मत होना, ठीक है। प्लस किया, बेस सेम करके प्लस करके आंसर आ गया। जब मैंने ऑर्डर चेंज नहीं किया था ना, देखो मेरा तब भी यही आंसर था, four seventy three upon one twenty, और देखो मेरा अब भी यही आंसर है। हैंड्स प्रूफ, यही आपको प्रूफ करना था कि एसोसिएटिव प्रॉपर्टीज में होल्ड करती है। समझ आया? आज हम इसके तीन ही क्वेश्चन करेंगे क्योंकि ये थर्ड वाला भी बहुत लेंदी है। आज सैटरडे है, आज आपकी मैथ्स होमवर्क की चेकिंग है, तो शाम को आप फाइव टू सिक्स में मुझे मैथ्स होमवर्क दोगे, ठीक है। होमवर्क में आज वाला जो यहाँ तक का काम है, क्वेश्चन नंबर थ्री तक का होमवर्क रजिस्टर मैं वहाँ तक चेक करूँगी, ठीक है। अब आई बात वर्कशीट की जो मैंने आपको बोली थी, देखो ये आपकी दो वर्कशीट, पहले ध्यान से वर्कशीट्स देख लो। Worksheet one rational number, represent the following on number line. एक ही नंबर लाइन पे दिखाने हैं ये सारे, I repeat, एक ही नंबर लाइन पे दिखाने हैं ये सारे पार्ट्स, अलग अलग नंबर लाइन नहीं बनानी। सेम क्वेश्चन नंबर टू है नेगेटिव वाला, ये भी एक ही नंबर लाइन पे दिखाने हैं क्योंकि इन सबके बेस सेम है अगर आप ध्यान से देखो तो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री भी एक ही नंबर लाइन पे दिखाना है, क्वेश्चन नंबर फोर भी एक, एक ही, मतलब वर्कशीट वन में चार क्वेश्चन है तो चार नंबर लाइन बनेंगी, ठीक है। वर्कशीट टू ये आपको जैसे आपको करनी है वैसे करनी है, ये मैंने आपको सारे क्वेश्चन समझा रखे हैं, असेंडिंग है, डिसेंडिंग है और कंपेयर करना है, बाकी कुछ नहीं है, आसान है ये भी। अब आपको करना क्या है आज का होमवर्क, ध्यान से सुनिए। आज आपकी होमवर्क कॉपी की चेकिंग है। आज मैं आपकी होमवर्क कॉपी एक्सरसाइज 1.2 के क्वेश्चन नंबर थ्री तक चेक करूंगी, ये वर्कशीट उसमें नहीं चेक करूंगी। इन दो वर्कशीट करने के लिए मैं आपको पूरा वन वीक दे रही हूँ। नेक्स्ट सैटरडे मैं ये वाली वर्कशीट्स चेक करूंगी, ठीक है। I repeat, ये वर्कशीट मैं आज चेक नहीं करूंगी। कोई भी बच्चा मुझसे ग्रुप में नहीं पूछेगा कि मैम वर्कशीट भी आज ही भेजनी है, नहीं, वर्कशीट नेक्स्ट सैटरडे चेक होगी, ठीक है। अब ये वर्कशीट करनी किसमें, ध्यान से देखो, दो वर्कशीट है। आपको क्या करना है, मैथ्स क्लास वर्क रजिस्टर में आज की डेट डालनी है, नेक्स्ट पेज से करोगे, किसी भी काम के नीचे से वर्कशीट शुरू नहीं करोगे। नेक्स्ट पेज से आज की डेट डालनी है, वर्कशीट वन लिखना है, रैशनल नंबर लिखना है और क्वेश्चंस उतारने हैं। ये नहीं लिखना डेट, नेम और क्लास, और ना ही ये पिक्चर बनानी है। आपको पता है मुझे अपने मैथ्स के क्लास वर्क रजिस्टर में कोई कार्टून नहीं पसंद है, तो ये नहीं बनाना, ठीक है। सिर्फ क्वेश्चंस लिखोगे आप, आंसर नहीं लिखोगे क्लास वर्क कॉपी में, सिर्फ क्वेश्चंस लिखोगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट पेज पे डालोगे वर्कशीट टू, और फिर सारे क्वेश्चंस लिखोगे। अब आंसर किसमें करने हैं फिर? आंसर आपको करने हैं होमवर्क कॉपी में। मैं सेवन्थ क्लास में भी आपको वर्कशीट ऐसे ही कराती थी। क्वेश्चंस जो मैं बोर्ड पे लिखती थी या फिर जो मैं आपको डिक्टेट करती थी वो क्लास वर्क कॉपी में लिखवाती थी और सॉल्यूशन आप घर से होमवर्क कॉपी में करके लाते थे। वही सेम प्रोसेस है। क्वेश्चंस आपको क्लास वर्क कॉपी में लिखने हैं ब्लैक पेन से वर्कशीट वन डाल के, नेक्स्ट पेज पे वर्कशीट टू डाल के। सॉल्यूशन आपको होमवर्क कॉपी में करने हैं। नंबर लाइन पेंसिल और स्केल से बनानी है। वन वीक है ये वर्कशीट करने के लिए, दोनों वर्कशीट्स करने के लिए, वर्कशीट वन और वर्कशीट टू। नेक्स्ट सैटरडे में ये वाली वर्कशीट्स चेक करूँगी, आज नहीं चेक करूँगी। आज सिर्फ जो आपको होमवर्क दिया गया है क्वेश्चन नंबर वन के तीन पार्ट्स, वो वहाँ तक होमवर्क आपका चेक करूँगी। प्रीवियस वाला जो काम था वो और जो आज दिया है वो। जब आपकी क्लास वर्क कॉपी की टर्न होगी, आई थिंक मंडे है आपकी क्लास वर्क कॉपी की टर्न। मंडे को अभी तक आपकी क्लास वर्क कॉपी एक बार भी चेक नहीं हुई है, मंडे मैं चेक करूंगी। तो मंडे को मैं एक्सरसाइज 1.2 के क्वेश्चन नंबर थ्री तक क्लास वर्क कॉपी और ये दोनों वर्कशीट उसमें लिखी होनी चाहिए ब्लैक पेन से। सिर्फ क्वेश्चन क्वेश्चन आंसर कोई नहीं लिखेगा क्लास वर्क कॉपी में, ठीक है। तो मंडे को जो क्लास वर्क कॉपी चेक होगी वो one point one point two के क्वेश्चन नंबर थ्री तक और ये दो वर्कशीट होनी चाहिए उसके अंदर, वो चेक होंगी। आज जो होमवर्क कॉपी चेक होगी उसमें 1.2 के क्वेश्चन नंबर थ्री तक चेक होगी, वर्कशीट चेक नहीं होगी, वो नेक्स्ट सैटरडे चेक करूंगी। तो आपके पास वन वीक है ये दोनों वर्कशीट्स करने के लिए, ठीक है। मैंने बिल्कुल क्लियरली आपको वीडियो में बता दिया कौन सा काम कहाँ करना है। ग्रुप में एक एक करके मत पूछना ma'am worksheet class work copy में करनी है, होमवर्क कॉपी में करनी है, ब्लैक पेन से लिखनी है, ब्लू पेन से लिखनी है। पहले वीडियो को केयरफुली सुन लेना, उसके बाद कोई डाउट हो तभी पूछना। बाकी का काम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। 1.2 के कुछ क्वेश्चंस रह गए हैं शायद, मैं एक बार देख लेती हूँ कितने रह गए हैं। सेवन तक है, नेक्स्ट क्लास में इसको कोशिश करेंगे कंप्लीट करने की, ठीक है। और कोई भी डाउट हो आप नाइन टू वन में पूछ लेना। फाइव टू सिक्स में आज होमवर्क कॉपी की चेकिंग है, सब बच्चों की होमवर्क कॉपी आज आनी चाहिए। कुछ बच्चे अभी भी काम को सीरियसली नहीं ले रहे हैं। मैं ये सारा काम आपको दोबारा नहीं कराऊंगी स्कूल ओपन होने के बाद, सिर्फ रिवीजन होगी उस टाइम पे। तो मेरे से आप उम्मीद मत करना कि मैं एक सिंगल स्टूडेंट का वर्क भी करा दूंगी। तो डेली बेसिस का काम डेली बेसिस पे करते रहो। आगे का काम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। Thank you, have a nice day.